स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल राशि टेक्नोलॉजी में। आज हम आपके लिए लाए हैं connect to printer error solution. जी हाँ, यदि आप नेटवर्क में printer को कनेक्ट कर रहे हैं और आपको एरर आ रहा है तो आपको क्या करना है, जिस system पे आपका printer कनेक्ट है आप उस पर जाइए। उस पर जाने के बाद आपको रजिस्ट्री एडिटर खोलना है। रन कमांड पे आप लिख सकते हैं R E G E D I T. इसके बाद आपको कुछ पाँच या छः स्टेप्स हैं, उसको फॉलो करना है। रजिस्ट्री एडिटर खोलने के बाद आपको जाना है एच की local machine तीसरे नंबर पे। उसके बाद आपको जाना है system पे। System पे जाने के बाद आपको जाना है current control set. Current control set पे जाने के बाद आपको जाना है control system. Control पे जाने के बाद आपको जाना है printer. यहाँ पे आपको right click करके डीवर्ड 32 बिट वैल्यू आपको बनाना है। उसमें हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे कि आपको टाइप क्या करना है। इसको मॉडिफाई करके रीनेम कर दीजिए। इसकी जो वैल्यू है ज़ीरो होना चाहिए। Then now go to servecies. Services आपको ओपन करना है। सर्विसेज में आपको printspoller है, उसको सर्च कर लीजिए। उस printspoller पर right click करके रीस्टार्ट कर दीजिए। कुछ सेकंड्स लेगा। देन आप वापस से उसी system पे चले जाइए जिस पर आपको printer ऐड करना है। Now go to again your client system. Now click on printer, install driver. Now it's done without any error. ये देखिए आपका printer ऐड हो गया। धन्यवाद।